हलो बच्चों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल जैकपूर पे बच्चों आज के इस वीडियो में हम डिसकस कर रहे हैं आपके कक्छा सेवन का जो मन्थली एसेस्मेंट था उसका हम लोगों ने संस्कृत हम लोगों से छूट चुका था इसलिए उस वीडियो में जो है आपका संस्कृत का सॉलूशन नहीं बताय गया था तो वीडियो काफी लंबी हो जाने के कारण तो इसलिए बच्चों आज के इस वीडियो में हम आपको संस्कृत का चूटा हुआ पार्ट है उसको हम कवर करेंगे वीडियो में सुरू करने से पहले आप लोगों से स्कृतरा जो होते हैं वहिए जाते हैं ठीक है न चात्रक्ट है या पटना यह जाते हैं था ओप्रतीट आपक Stage का संकतใ तो बच्चों आपको यहांपर आइसर देना है, ओप्सिन नमबर है, चतूर्थ विवक्ति, ठीक है समझ में आग 민주 एक आपको चतूर्थ विवक्ति आपको आऊंसर देना है तीसरा कोश्चान है, बच्चों, आपको छात्रा है, कुल कुत्र गछति, ठीक है तो ये आपको हो गया तीसरे नमबर चलिए तीसरे नमबर का हम लोग आंसर देख लेते हैं बच्चों तो बच्चों तीसरे नमबर में आपको आंसर लिखना है ये वला आंसर लिख दिजेगा आप ठीक है छात्रा है पठनाय विद्यालम गचंती छात्रा जो है वो पढ़ने के लिए विद्यालाय जाते हैю आँसर को आप लिखेंगे अपने तीसरे नंबर के अंसर में ठीक है बचों, उमीद करते हैं कि आपको समझ में आ गया है चलिए अब next सवाल पे चलते है बच्चों हमारा next सवाल है चौथा सवाल है तो चलिए इसके answer को देख लेते है तो बच्चों इसके answer में आपको क्या लिखना है इसके answer में आपको लिखना है तो आप इसको लिख लेंगे अपने answer में ठीक है बच्चों तो उमीद करते हैं बच्छों आपको आज के class अच्छा लगा होगा जो आपका छूटा के छूट गया था उसे हमने पूरा कर दिया है तो आप इसे note कर सकते हैं अपने assignment को पूरा कर सकते हैं ठीके बच्छों तो चली जल्दी मिलेंगे अपने अगले part में अगले videos में जो आप जरूर देख लिजे चैनल के playlist पे जाकर class 7 वाले folder में तो चली मिलेंगे अपने अगले part में ठैंक्यू